नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि हमने पिछले वीडियो देखा था कि रिटेलर शॉप का बिल कैसे बना सकते हैं, तो हमने पिछले वीडियो में आपको भी बताया था कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट जो कि नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। तो आज हम आपको वही सारे जो भी चीज़ें थी, जैसे राउंड आप कैसे यूज करते हैं, साथ में जो आपका गिफ्ट कार्ड मिलता है, चाहे चेक है, चाहे आपका एक तरीके से डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड है, कैसे आप यूज कर सकते हैं रिटेलर शॉप के अकाउंटिंग के अंदर बिल में। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो पे बने रहिएगा, आपको एक एक स्टेप लेके चलेंगे, आपको कैसे बनाना है सारा चीज़ हम बता देते हैं। सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि जो हमने पिछला invoice बनाया था उसमें बहुत चीज़ें तो ऐड किया था, लेकिन आपको एक बार फिर से यहाँ पे डिस्प्ले कर कर दिखा देते हैं। और ये हमारे पास है फर्स्ट वाला बिल। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी फर्स्ट वाली बिल है जिसमें हमने सारा प्रॉपर तरीके से कर कर यहाँ पे रखे हैं। आपको बस वही सारे चीज़ें आपको रिपीट करेंगे, साथ में आपको दिखाएंगे कि किसके अंदर क्या आपको रखना है जो आपका इस तरीके से बन जाएगा। तो हम सबसे पहले स्केप से पीछे जाते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे हम सेकेंड वाले invoice को ओपन करते हैं। अब दोस्तों इसमें देखेंगे सेकेंड वाले invoice में हमारे पास जो राउंड आपका इसमें नहीं दिया है। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया भी था कि जो राउंड आपका यूज होता है वो बेसिक तरीके से पॉइंट जीरो के बाद जो वैल्यू आती है पैसे में उसको एक तरीके से माइनस करने के लिए होता है, वो आपका एक तरीके से मर्ज कर दिया जाता है। तो आज उसी के सारे स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं और साथ में आपको fast billing भी बताने वाले हैं जो कि हमने बताया था। अब चलिए दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे स्केप से पीछे आ जाना है। अब दोस्तों स्केप यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको दिखाते हैं आपको क्या क्या लेना है। सबसे पहले दोस्तों आपको जाना होगा अकाउंटिंग इन्फो में। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों लेजर आपको कौन कौन से बनाने होंगे, चलते हैं अल्टर में। अब देखो दोस्तों हमने यहाँ पे लगाए हैं फ्लिपकार्ट का, जो कि आपको पता होगा कि यहाँ पे फ्लिपकार्ट का लगाना है, तो हम यहाँ पे इंटर करते हैं और आप देख सकते हैं जो यहाँ पे आपको दिख रहा है यही सारा सेम आप रख सकते हैं जैसा हमने रखा है। यहाँ पे फ्लिपकार्ट ये जो आपका गिफ्ट कार्ड है, उसके बाद इसका जो अंडर रहेगा सेंड्री डेबिटर्स रहेगा दोस्तों, याद रखिए। बाकी ये सारे दोस्तों आप इस तरीके से फिल कर सकते हैं। अब दोस्तों हम स्केप से पीछे जाते हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको दिखाते हैं करना क्या है। तो यहाँ पे हम स्केप से दोस्तों पीछे आते हैं और यहाँ पे हमारे पास सेकेंड पे आता है आपका राउंड ऑफ का। दोस्तों राउंड ऑफ का देखेंगे, देखिए दोस्तों राउंड ऑफ में इस तरीके से लेजर का नाम रखिए। इसका जो अंडर रहेगा दोस्तों इनडायरेक्ट एक्सपेंस रहेगा। उसके बाद यहाँ पे इन्वेंट्री वैल्यू और अफेक्टेड को यस करिए, टाइप ऑफ लेजर को इनवाइसिंग राउंडिंग रखिए और यहाँ पे राउंडिंग मेथड को नॉर्मल राउंडिंग रखिए और राउंडिंग लिमिट को वन रखिए। और यहाँ पे आपका जो जीएसटी है सन्ड्री टैक्स है इसको आपको नो रखना है, बाकी यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद इतना करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे हम चलते हैं आ, आपका जो जैसे चेक है या आपका डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड है तो उसके लिए हमें एक बैंक अकाउंट नाम से बनाना होगा, जैसे हमने एसबीआई नाम से बनाया है।
अब दोस्तों इसका एस बी I name से बना लेना है नेम और इसका जो अंडर आएगा बैंक अकाउंट, बाकी इसमें कुछ नहीं करना है। आप ये सारा डिटेल्स भरना चाहते हैं भर सकते हैं। बाकी यहाँ पे दोस्तों हम कर देते हैं स्केप। अब दोस्तों इतना करने के बाद अब सीधे दोस्तों हमें जाना है यहीं से सीधे स्केप से वाउचर टाइप में। अब दोस्तों वाउचर टाइप में जैसे जाएंगे और यहाँ पे अल्टर पे क्लिक करेंगे तो इसमें दोस्तों ध्यान देना है कि इसमें कुछ चेंजेस करना है और ये चेंजेस होगा POS invoice, इसमें आपको जाना होगा। और इसमें देखिए हमने कुछ नहीं किया है, ये जैसा है सेम उसी तरीके से है, बस हमें लास्ट में यहाँ पे आना है। दोस्तों आपको दिखा देते हैं जो नेम आप क्लास है, यहाँ पे जैसे दोस्तों आप इंटर करेंगे तो आपको ये सारे जितने ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे आपको गिफ्ट वाउचर को यस कर लेना है, आपको उस गिफ्ट कार्ड को ले लेना है, उसके बाद क्रेडिट कार्ड ले लेना है, उसके बाद इसको भी यस कर देना है, चेक ले लेना है, कैश ले लेना है, इस तरीके से यहाँ पे सेल अकाउंट लेना है, यहाँ पे नो रखना है, यहाँ पे हंड्रेड लेना है। अब बाकी कुछ नहीं, आपको नीचे आना है। अब दोस्तों नीचे आने के बाद आपको सी जी एस टी सेलेक्ट करना है, यस करना है, यस जी एस टी सेलेक्ट करना है, इसको भी यस करना है, राउंड आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे दोस्तों आपका एज टोटल अमाउंटिंग राउंडिंग हुआ, यानी टोटल कैलकुलेट करेगा, उसमें से आपका राउंड करेगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों यस करते हैं, यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग रखते हैं और यहाँ पे वन लिखना है राउंडिंग लिमिट में, यस कर कर इतना करने के बाद आपको कर लेना है एक्सेप्ट। अब दोस्तों यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। इतना करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको सीधे आ जाना है अकाउंटिंग वाउचर में। आपको हम यहाँ पे थर्ड यहाँ पे एंट्री कर कर दिखाते हैं जो हमारे पास थर्ड एंट्री है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमने थर्ड एंट्री जैसे यहाँ पे ऑन किया ऑटोमेटिक ये सारे फिल कर दिए। अगर आपका जो नया invoice बनाया अगर नहीं आ रहा है तो आप या फिर बटन प्रेस करेंगे तो देखिए POS invoice आ जाएगा। आप इसको रिटेलर बिल को सिलेक्ट करिएगा, ध्यान रहे दोस्तों। उसके बाद इतना करने के बाद यहाँ पे पार्टी नेम आप रखना चाहते हैं इंटर करिए और यहाँ पे आप पार्टी नेम रख सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे रखते हैं सुमित। एंड यहाँ पे इंटर करते हुए आते हैं, एड्रेस वगैरह आप डाल सकते हैं, स्टेट वगैरह ले सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी आपके आइटम्स है, जैसे स्पेस बटन दबाएंगे, जैसे यहाँ पे एचपी का लैपटॉप है, यहाँ पे टू पीस दिखा रहा है, यहाँ पे इंटर करते हैं, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक वन पीस जो भी आपके हैं यहाँ पे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे टू पीस कर देते हैं तो यहाँ पे हमने टू पीस कर दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और भी आइटम्स हम यहाँ पे ले लेते हैं। यहाँ पे स्पेस बटन दबाते हैं, जैसे यहाँ पे कीलर का पैंट है यहाँ पे ले लेते हैं, इसका भी हम यहाँ पे रखते हैं टू, टू पेयर। उसके बाद इंटर करते हैं दोस्तों। और दोस्तों देखिए जैसे हम यहाँ पे इंटर कर रहे हैं ऑटोमेटिक ए जैसे C G S T S G S T automatic हो जा रहा है। लेकिन इसमें दोस्तों आप दिखाते हैं राउंड आप कैसे काम करता है। अब यहाँ पे हम एक प्रोडक्ट और लेते हैं, जैसे पार्ले बिस्कुट, इसको हम करते हैं और यहाँ पे इंटर करते हैं। ये एक पीस के जगह हम यहाँ पे दस पीस करते हैं। और दोस्तों इसका जो अमाउंट है, अमाउंट हम थोड़ा से पॉइंट में रखते हैं, जैसे रखते हैं आ, रखते हैं पाँच रुपये थर्टी फाइव पैसे, जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं। और जैसे इंटर करेंगे दोस्तों अब देखिए आपको समझ में आएगा राउंड ऑफ का। अब देखिए जैसे यहाँ पे हुआ तिरपन रुपया पचास पैसा, लेकिन यहाँ पे देखिए सारा राउंड कर कर आपको एक्चुअल में जो अमाउंट है एक लाख दस हजार चार सौ साठ पे दे दिया, यानी ये राउंड ऑफ से आपका जो होगा माइनस कर कर यहाँ पे दे देगा। अब दोस्तों इंटर करते हुए नीचे आना है। अब दोस्तों यहाँ पे दे रहा है कि आपका जो भी गिफ्ट कार्ड है आपको ले लेना है, तो हमारे पास फ्लिपकार्ट का था। अब यहाँ पे पूछ रहा है अमाउंट। अब दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो भी आप अमाउंट लेंगे आप सबको अलग अलग लेंगे, ना कि एक ही लेंगे। जैसे मान लीजिए अगर कोई कस्टमर आता है ओनली गिफ्ट कार्ड से पे करता है या डायरेक्ट क्रेडिट कार्ड से करता है या डेबिट कार्ड से या चेक से, तो उसी सेशन में आप सारा अमाउंट आपको डाल देना है। जैसे ऑटोमेटिक यहाँ पे चेक क्रेडिट एंड डेबिट में ऑटोमेटिक इतना अमाउंट सेट कर दिया गया है, लेकिन हम इसको मॉडिफाई करने वाले, यानी सबको एक एक कर कर हम इसके अंदर फिल करने वाले। जैसे यहाँ पे एक लाख दस हजार चार सौ साठ पे हो रहे हैं। अब हम क्या करेंगे कि मान लीजिए गिफ्ट कार्ड से हमने पचास हजार रुपये पेमेंट की है, जैसे इंटर करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपका अमाउंट बच जाएगा और कितना है, तो यहाँ पे साठ हजार चार सौ साठ रुपये बच रहा है। लेकिन हम क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से भी कुछ पेमेंट करना चाहते हैं, तो मान लीजिए हम यहाँ पे करते हैं तीस हजार। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने कर दिया तीस हजार। इंटर करते हैं, कार्ड नंबर पूछ रहा है जो आपकी डेबिट कार्ड होता है, तो यहाँ पे हम डेबिट कार्ड नंबर यहाँ पे एग्जाम्पल दे देते हैं। उसके बाद इंटर करते हैं। उसके बाद दे रहा है दोस्तों चेक, चेक से आप कितना करना चाहते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हम करते हैं बीस हजार, यहाँ पे मान लीजिए हम करते हैं बीस हजार और आपको अमाउंट टोटल कैलकुलेट करते हुए आना है। अब देखो दोस्तों जैसे हमने बीस हजार किया तो नीचे यहाँ पे दे दिया दस हजार चार सौ साठ रुपया बचा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है बैंक नेम, किस बैंक से हमने यहाँ पे दे दिया H D F C and enter करते हैं, जो आपका चेक नंबर है, चेक नंबर हम यहाँ पे डाल लेते हैं, इंटर करते हैं। अब दोस्तों जो आपका टोटल अमाउंट है ऑटोमेटिक कैश में दे दिया कि आपका कैश आपको पे करना है दस हजार चार सौ साठ पे। अब यहाँ पे आप जैसे इंटर करेंगे तो आपसे पूछेगा कि आप कितना पे कर रहे हैं। मान लीजिए मान लीजिए हम एक कस्टमर है, हमारा हुआ दस हजार चार सौ साठ पे, अब हम कितना पे कर रहे हैं, तो हम पे कर रहे हैं मान लीजिए दस हजार चार सौ, आपको एग्जाम्पल दिखाने चार सौ सत्तर पे। देखिए जैसे दोस्तों हमने दस हजार चार सौ सत्तर रुपया डाले, अब यहाँ पे आपको अमाउंट कितना रिटर्न होगा, दस रुपये होगा। देखिए जैसे इंटर करेंगे तो यहाँ पे आपका अमाउंट दस पे रिटर्न होगा, क्योंकि अमाउंट हो रहा है दस हजार चार सौ साठ, लेकिन हमने पे कितना किया दस हजार चार सौ सत्तर। ये प्रॉब्लम तभी आती है जैसे मान लीजिए आपके पास चेंज नहीं है तभी दिक्कत आती है। तो आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप नरेशन दे सकते हैं, बाकी यहाँ पे कुछ नहीं करना है। इसको आप दोस्तों यहाँ पे एक्सेप्ट कर लीजिए और आपका जो बिल है प्रॉपर तरीके से रेडी हो गया है। इसको अगर दोस्तों आप निकालना चाहते हैं तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं, जैसा कि आपको दिखा देते हैं। और इसका आप प्रीव्यू भी देख सकते हैं, प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं। ये आपका परफेक्ट बिल यहाँ पे बनकर रेडी हो गया है।
तो आपको समझ में दोस्तों आ गया होगा कि कैसे हम यूज कर सकते हैं fast billing, और जो भी आपके गिफ्ट कार्ड है, डेबिट कार्ड है और साथ में आपका जो चेक है, ये सारे ऐसे आप invoice को जनरेट कर सकते हैं। वीडियो दोस्तों अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अगर हमारा पिछला वीडियो नहीं देखे तो उसको जरूर देखें। Thanks for watching.